तो वेलकम बैक दोस्तों, फाइनली आज इंडिया में realme C55 को लॉन्च कर दिया गया है एंड साथ में इसकी प्राइस भी बाहर आ गई है। जो बेस वेरिएंट है फोर जी बी रैम के साथ sixty four G B storage, उसे तकरीबन दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी ग्यारह हज़ार के प्राइस में लॉन्च किया गया। साथ में सिक्स जी बी रैम के साथ one twenty eight G B storage को तकरीबन बारह हज़ार के प्राइस में लॉन्च किया गया है। एंड जो टॉप वेरिएंट है यानी एट जी बी रैम के साथ one twenty eight G B storage, उसे तकरीबन चौदह हज़ार के प्राइस रेंज में लॉन्च किया गया है। तो अगर प्राइस देखा जाए realme C55 का तो काफ़ी अच्छी प्राइस Realme के द्वारा रखी गई है। एंड अगर आपके पास आई सी आई सी आई साथ में एच डी एफ सी बैंक का कार्ड है तो वन थाउजेंड का इंस्टेंट डिस्काउंट भी देखने को मिलेगा। तो स्पेसिफिकेशन भी इस फ़ोन के काफ़ी अच्छे हैं। चलते चलते मैं स्पेसिफिकेशन भी बता दे रहा हूँ। हीलियो जी एट्टी एट पर इसे लॉन्च किया गया है। F H D AMOLED display है, साथ में पंच होल आगे डिस्प्ले में मौजूद है। एंड आपको मैंने पिछले ही दिन बोला है कि इसे मिनी कैप्सूल डिजाइन के साथ लॉन्च किया गया है। साथ में कैमरा के तौर पर पीछे की तरफ 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर, पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है एंड Realme UI 4.0 पर इसे लॉन्च किया गया है। तो जिन लोगों का बजट अगर 10 से बारह हज़ार के बीच में है तो realme C55 को आप ज़रूर से बाई कर सकते हो। एंड इसका दो ही कलर वेरिएंट इंडिया में लॉन्च किया गया है। आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि कितने लोग ऐसे हो जो Realme का फ़ोन इस्तेमाल करते हो। एंड साथ में एक और इंटरेस्टिंग डेटा भी बाहर आया है। Realme का जो सी सीरीज है उसके टोटल जो इंडिया में यूज़र है वो तकरीबन 30 मिलियन के आसपास हो गए हैं। तो समझिए 30 मिलियन, जो कि बहुत बड़ा नंबर होता है। अगली न्यूज़ की बात करूँ तो वो एचपी की तरफ से निकल के आ रही है। एचपी के भी काफ़ी यूज़र इंडिया में मौजूद है एंड एचपी ने पवेलियन सीरीज के अंडर में दो नए लैपटॉप को लॉन्च किया है एरो 13 के नाम से। एंड दो सीपीयू वेरिएंट पे इसे लॉन्च किया गया है, एक तो ryzen 7 के साथ एंड दूसरा ryzen 5 के साथ। एंड uh, साथ में मैं बाकी स्पेसिफिकेशन की बात कर लूँ तो एसएसडी के तौर पर P C I E gen four का एसएसडी इसमें मौजूद है, साथ में वन टी बी का इसमें एसएसडी भी दिया गया है, तो स्टोरेज की कोई कमी नहीं होने वाली है। एंड वाईफाई 6 के साथ इसे लॉन्च किया गया है। वहीं पर मैं ryzen 5 की प्राइस की बात कर लूँ तो इसे तकरीबन 73,000 के प्राइस रेंज में लॉन्च किया गया है। एंड काफ़ी स्लिम भी है इसके, अगर आप बेजल्स को देखते हो। एंड जो ryzen 7 है उसे तकरीबन 83,000 के प्राइस रेंज में लॉन्च किया गया है। तो जिन लोगों का बजट अगर 70 से 80 हज़ार के रेंज में है तो ज़रूर से आप ryzen 7 को बाई कर सकते हो। एंड गेमिंग के हिसाब से भी अगर देखोगे तो यह एरो 13 लैपटॉप अच्छा है। तो आप लोग नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताओ कि कितने लोग ऐसे हो जो एचपी के यूज़र हो। अगली न्यूज़ की मैं बात कर लूँ तो वो टेक्नो की तरफ से निकल के आ रही है। टेक्नो को अगर देखा जाए तो काफ़ी तेज़ी से यह जल्दी जल्दी स्मार्टफोन लॉन्च कर रहा है। एंड अभी रिसेंटली एम डब्ल्यू सी 2023 में Tecno spark 10 प्रो को लॉन्च किया गया था, जो कि अब इंडिया में भी बहुत जल्दी लॉन्च होने वाला है। साथ में इसकी लॉन्च डेट भी कंफर्म हो गई है 23 मार्च को यह इंडिया में लॉन्च होगा। साथ में एफ एच डी डिस्प्ले होने वाली है। एंड पीछे की तरफ इसमें ट्रिपल ईयर कैमरा का सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर, साथ में अगर मैं सेल्फी कैमरा की बात कर लूँ तो 32 मेगापिक्सल का कैमरा होने वाला है। तो Features के मामले में भी यह अच्छा है। एंड प्राइस को लेकर लीक्स है कि यह 15,000 के प्राइस रेंज में लॉन्च होते हुए दिखेगा इसका एट जी बी रैम वेरिएंट। अगली न्यूज़ की बात कर लूँ तो एप्पल की तरफ से निकल के आ रही है। दोस्तों पिछले एक दो मंथ पहले मैंने एक न्यूज़ आपसे शेयर किया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि बहुत जल्दी इंडिया में भी एप्पल का जो ऑफलाइन रिटेल स्टोर है उसको लॉन्च किया जाएगा। एंड अब ऐसी न्यूज़ आ रही है कि नेक्स्ट मंथ ही मुंबई में इसकी ओपनिंग होने वाली है। एंड मुंबई का जो जियो वर्ल्ड वाइड मॉल है उसमें इसे खोला जाएगा। एंड उसका जो टोटल एरिया है वो तकरीबन बाईस हज़ार स्क्वायर फीट का है। तो जो लोग पहले ऑनलाइन के थ्रू एप्पल का फ़ोन या अदर डिवाइस को बाई करते थे, लेकिन अब इंडिया में आप डायरेक्ट ऑफलाइन स्टोर में जाकर एप्पल के गैजेट्स को बाई कर सकते हो। एंड साथ में मुंबई में तो इसे लॉन्च किया ही जाएगा। एंड उसके कुछ महीनों बाद दिल्ली का जो सिटी मॉल है उसमें भी इसकी ओपनिंग होने वाली है। एंड टोटल जो एरिया है वो तकरीबन 10 से बारह हज़ार स्क्वायर फीट में इसे ओपन किया जाएगा। तो देखा जाए तो एक बहुत बड़ा ऑफलाइन रिटेल स्टोर एप्पल का लॉन्च होने वाला है। तो इस तरह देखा जाए तो इंडिया भी बहुत बड़ा मैन्युफैक्चरिंग हब बनने जा रहा है। अगर मैं स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग या अदर डिवाइस मैन्युफैक्चरिंग की बात कर लूँ तो, जो कि हमारे देश के लिए एक बहुत बड़ी बात है। इसके अलावा मोटोरोला की तरफ से moto g32 जो कि ऑलरेडी पिछले साल इंडिया में लॉन्च हो चुका है। एंड अब इसमें एक इसका एट जी बी रैम वेरिएंट को कल इंडिया में लॉन्च किया जाएगा। एंड सेम प्रोसेसर पर लॉन्च होने वाला है, जो कि ये स्नैपड्रैगन 680 चिपसेट पर लॉन्च किया गया था। साथ में प्राइस को लेकर न्यूज़ है कि यह अंडर 15,000 के प्राइस रेंज में लॉन्च होते हुए दिखने वाला है। तो moto g32 भी एक बजट स्मार्टफोन है मोटोरोला की तरफ से। एंड इसमें भी आपको पीछे की तरफ 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर देखने को मिलता है। तो कल जैसे ही इसकी ऑफिशियल प्राइस बाहर आती है फिर बात करेंगे इस फ़ोन के ऊपर। तो फाइनली दोस्तों आज का हमारा टेक न्यूज़ यहीं पर समाप्त होता है। एंड आज की जितनी भी टेक न्यूज़ तो इसमें से कौन सा न्यूज़ आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। साथ में अच्छा लगे तो एक लाइक करना मत भूलना। इसके अलावा जो लोग भी नए हो जो हमारे चैनल को रेगुलर विजिट करें तो किस बात की देरी भाई, जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में bell notification को भी ऑन कर लेना ताकि जैसे ही मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिल जाए। एंड रेगुलर टेक Updates देता हूँ, काफ़ी मेहनत करता हूँ, तो भाई को ज़रूर से सपोर्ट करना। मोस्ट इंपॉर्टेंट नीचे अपना फीडबैक जरूर देना कि आज की टेक न्यूज़ आपको कैसी लगी, ठीक है। तो इस टेक न्यूज़ में इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट टेक न्यूज़ में, तब तक के लिए stay safe and bye bye.